Hello guys, welcome to Indo-Nepal Kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ फ्रेंच फ्राइज़। बच्चों को तो इतना पसंद आता है, जहाँ भी जाते बच्चे बोलते हैं पहले फ्राइज़ दिलाओ, तो क्यों ना घर पे बना ले। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर कमेंट कर देना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। यहाँ पे मैंने छः सात आलू लिया है, तो आलू को पहले छील के धो के ले लिया। तो इस तरह से मैंने पानी में रखा है, पानी में काट लेती हूँ ताकि हमारे आलू काला भी ना पड़े, इसके स्टार से जो है निकल जाए। तो इस तरह से सारे पीस को काट लेंगे। मैंने दो तीन बारी तो बना के निकाल भी लिया है, मेरे बच्चों ने तो खा लिया। तो अभी मैं थोड़ी सी यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ। तो इस तरह से मैंने एक किचन नैपकिन पे डाल दिया है आलू को। तो इस तरह से अभी इसमें सारे डाल देती हूँ। तो इस तरह सुखाएंगे। तो देखिए पानी काफ़ी होता है ना, तो हमें थोड़ी सी सुखाना है। तो इस तरह से आराम से हो जाता है। तो पानी देखिए मेरे किचन के नैपकिन भी इतना गीला हो गया है, इतनी ज़्यादा पानी है। तो हमें इसमें अभी मैंने एक बर्तन में डाल दिया है, एक चम्मच इसमें मैंने अरारोट डाल दिया। अब इसको अच्छी तरह से हिलाती हूँ और एक छन्नी में डाल के इसको मैं थोड़ी सी हिला लेती हूँ ताकि इसमें जितने भी एक्स्ट्रा है अरारोट निकल जाए। हाथों से मैं अच्छी तरह से हिला रही हूँ। तो देखिए जितना एक्स्ट्रा था निकल गया है। अब इस टाइम इसमें हल्की सी कोटिंग हो गई है, हमें इस तरह के चाहिए। तो अब मैंने यहाँ पे तेल गरम होने के लिए रख दिया था, अच्छी तरह से हो गया। अब इसमें हम सारे फ्राइज़ को डाल देते हैं और हाई फ्लेम पे ही अब बनाएंगे। तो इस तरह से हिला देती हूँ और हिला के इसको चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो तीन चार मिनट बाद अब मैं दो तीन दो तीन बारी बीच में हिलाया था, पाँच छः मिनट में बन जाते हैं एकदम जल्दी। तो इस तरह से गोल्डन हो गया है। अब इसको एक मिनट और मैं इस तरह से ही हिला के पका लेंगे। तो देखिए इतनी जल्दी बन जाते हैं और एक क्रिस्पी भी बहुत है। इसकी आवाज़ तो आपने सुन ही लिया है कितने क्रिस्पी बने हैं। इसमें अब मैं डाल देती हूँ थोड़ी सी नमक और चिल्ली फ्लेक्स और ऑरिगेनो डाल देते हैं थोड़ी सी। अपने स्वाद के अनुसार आप कोई भी मसाला डाल सकते हो। तो इस तरह से झटपट बना के तैयार हो गया है। तो बच्चे को तो, बच्चों को तो सॉरी सुबह शाम बोलते हैं हमें कुछ बना के दो, तो इस तरह से हम झटपट बना के दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर कमेंट कर देना दोस्तों। मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना और पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।